असलाम वालेकुम मैं चांद वेलकम करता हूँ electrical functions यूट्यूब चैनल में फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि हम घरों में जो electric heater का यूज करते हैं वो कितनी actual में आपकी electricity consume करते हैं इसका formula आपके सामने आज हम रखेंगे इससे आप किसी भी electric heater के wattage को देखते हुए उसके units निकाल सकते हैं और फिर units से आप calculate कर सकते हैं कि वो चीज महीने में आपकी कितनी electricity consume कर रही है मतलब कितने आपको उसके अलग से charges पढ़ रहे हैं यहां पर आप देख सकते हैं आपके सामने काफी तरह के heaters मुझूद है जो के electric heater है सर्दियों में आपको पता है इसका बहुत ज्यादा इस्तमाल होता है तो मैं आपको बताऊँगा कि ये जो है बहुत ज्यादा electricity consume करते हैं तो आपके लिए ये वीडियो helpful हो सकती है वीडियो का end तर जुरू देख लिजिएगा फ्रेंड्स आपके सामने यहां पर एक heater मुझूद है जिसके उपर आप देखेंगे इसके detail इसकी लिखी हुई है 220 voltage और इसके wattage मुकमल जो इसकी current rating है वो सारी लिखी हुई है हर heater के उपर ये लाजमी mention किया गया होता है यहां पर आप देखेंगे इसके उपर mention किया गया है कि ये heater 2000 watt का है तो आपने watt को लेकर ही इसके units निकालने हैं चलिए formula की दरफ आ जाते हैं यहां पर इसके 2000 watt है तो इसी heater की हम बात करेंगे कि ये हमारी दिन में कितने units लेगी और फिर इसके हम calculate करेंगे कि unit के इसाब से मन्तली इसका bill क्या बनेगा फ्रेट्स यहां पर 2000 watt इसका जो formula है वो देख ले किलो watt होर इसका formula है तो 2000 watt को हम तक्सीम कर देंगे 1000 पर जितने भी wattage हो उसको आपने तक्सीम करना है 1000 पर यह इसका formula है तो 1000 पर जैसे ही हमने इसको तक्सीम किया तो यहां पर जो है दो unit इसके निकल आए हैं तो मैं इसको जो है तक्सीम कर दूँगा इसको multiply कर दूँगा दो इसके unit को 8 के साथ यहां पर जो है इसके 16 unit निकलाएंगे एक दिन की यानि कि 24 घंटे में आप 8 घंटे इसको यूज़ करते हैं तो heater के जो मिलाके एक दिन में 8 घंटे के निकले unit वो 16 हैं अब हम इसको 30 से multiply कर देंगे 30 दिन हमने इसको use करना है महिने में 30 दिन होते हैं तो इसको multiply करने से 480 unit इसके total बन गए अब 480 unit यह खाता है अब आपके इलाके में क्या रेट चल रहा है पर unit का तो वो हम देख लेते हैं तो इसको अब मैं multiply कर दूंगा 480 units को तकरीबन 8 मान के चलो 8 एक unit 8 रुपे का है तो इसको हम यह कर देंगे यहां पर multiply तो यहां पर आप देखेंगे 3840 रुपे जो है monthly इसने cost की तो मतलब कि आपकी बाकी सारी घर की चीज़े एक साइट पर और इस अकेले electric heater ने जो है तो महीने के 5000 बिल इसी का बन जाएगा इसी तर अगर आपका 800 वाट का heater है 500 वाट का heater है या फिर आपका 1000 वाट का heater है तो यही formula यूज़ करके आप उसके units निकाल सकते हैं और units को फिर आप आगे calculate करके उसका monthly जो बिल है वो निकाल सकते हैं कि कितने पैसे इसके monthly बन रहे है तो मीद करता हूँ guys आपको यह वीडियो पसंद आई होगी यह formula है इसका आप यूज़ कर सकते हैं किसी भी electrical implies में तो आप उससे मुकमल उसका बिल की detail जो है जान सकेंगे वीडियो पसंद आए तो वीडियो का like करें electrical functions यूट्यूब चैनल पर new है तो इसको भी subscribe करें ताकि कि ऐसी ही वीडियो आगे भी आपको मिलती रहें और इससे आप पुछना कुछ सीखते रहें मैं मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू सो मच अलाहाफिस